हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में October मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप October मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, October मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखेंगे October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली October मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ पेंटिकल्स। एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं और पेंटिकल्स कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करते हैं। तो कहीं कुछ टाइम से October स्टार्टिंग में आप एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं और ये नई बिगनिंग कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, सबके लिए different scenarios, different situation, circumstances रहेंगे। एक दो एग्जाम्पल जो माइंड में आ रहे हैं आपको बताती हूँ। देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे ना सिर्फ एक कैजुअल सा Relationship था आप लोगों का और कमिटमेंट के बारे में नहीं सोच रहे थे, या फिर कॉन्क्रीट लेवल पे एक नई बिगनिंग के बारे में नहीं सोच रहे थे। For example again marriage, engagement, live in, और कहीं October स्टार्टिंग में इस तरीके से एक चीज़ें आप चाह रहे हैं। अगर पीछे आप Relationship में नहीं थे, Single थे और आपका हो सकता है पीछे Relationship भी एंड हुआ हो और आपने सोचा हो कि भाई अब ना Single ही रहना है, और कहीं October स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग सकता है कि नहीं, you know, अ, किसी के साथ कनेक्ट करते हैं, नए सिरे से अपनी ज़िंदगी को शुरू करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है मैरिज लिटरली you know चाह रहे हैं, arrange marriage kind of a thing, और उस हिसाब से आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। अब देखिए जो भी तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए एक नई बिगनिंग बहुत ही कॉन्क्रीट, प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक लेवल पे चाह रहे हैं, यानी कि बातें नहीं सिर्फ, अगेन मैं कहूँगी marriage, live in, engagement types आप चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए रनिंग फ्रॉम लव का कार्ड कहता है कि आप मन ही मन या फिर सबकॉन्शियस लेवल पे प्यार से भाग रहे हैं। And being a psychologist I know मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं जो लव चाहते हैं, और देखिए हम सभी लव चाहते हैं, और एक एज होती है जहाँ पे ऑपोजिट सेक्स के लिए ज़्यादा अट्रैक्शन होती है, ज़्यादा एक हम you know उनके साथ कंपेनियनशिप चाहते हैं, और वही एज शायद मैरिज की भी होती है।
एंगेजमेंट की भी होती है। तो वो चाहते तो हैं बच्चे, लेकिन उनके पास्ट एक्सपीरियंसेस अच्छे नहीं होते हैं। एट टाइम्स पेरेंट्स का अगर आपस में Relationship अच्छा नहीं है तो बच्चे फिर डरते हैं Relationship में जाने से, और फिर से कहूँगी Relationship चाह रहे होते हैं अपनी लाइफ में, और ये बहुत अजीब सी और वियर्ड सी सिचुएशन होती है। I feel very bad but yes ऐसा होता है। कई बारी हमारा खुद का ही पास्ट एक्सपीरियंसेस लव Relationship को लेकर अच्छा नहीं है, वो इतना ज़्यादा डीप हमारे मन में बैठ जाता है कि फिर हम आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन नहीं बढ़ पाते हैं। और कुछ ऐसी सी एनर्जीज जेमिनीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। अब रीज़न कुछ भी हो सकता है। अगेन यहाँ पर दो एग्जाम्पल्स जो मेरे मन में आए मैंने आपको दिए, लेकिन इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। यानी कि आप एक नई बिगनिंग कॉन्क्रीट लेवल पे चाह रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप डीपर लेवल के लिए प्यार से भाग भी रहे हैं। और यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि आप स्टक महसूस कर रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नेक्स्ट लेवल पर चीज़ों को अपनी पर्सनल लाइफ में या लव लाइफ में या किसी भी तरीके से लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं लेकर जा पा रहे हैं। और यहाँ पे टेकिंग इट स्लो का कार्ड कहता है, इसी वजह से शायद मन ही मन आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इम्पल्सिव मत हो, जल्दबाजी मत करो, खुद से ही आप ये कह सकते हैं, ऐसा चाह सकते हैं कि भाई धीरे धीरे चलते हैं, आराम आराम से चलते हैं, क्योंकि you know इस तरीके से तो आप कहीं पे भी नहीं पहुंचेंगे जहाँ पर अगेन मैं कहूँगी आप विड्रॉ कर रहे हैं, प्यार से भाग रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और इसीलिए देखिए यहाँ पर द हर्मिट रिवर्स का कार्ड कहता है आप शायद चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आपकी तरफ से उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, और एक मिसिंग फीलिंग है, जैसे किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं, जैसे you know कोई चीज़ है जो चाहिए मिल नहीं रही है, समझ में नहीं आ रहा कि उसको कैसे पाएं। और डीपर लेवल के लिए अनसर्टेन का कार्ड कहता है कि बहुत एक अनसर्टेनिटी आपके मन में रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है आपके Relationship में है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं। ज़्यादा मुझे दिख रहा है जेमिनीज कि आप ही के मन में है, आप श्योर नहीं हो पा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है आखिर आप चाहते क्या हैं। और ये थी जेमिनीज आपकी एनर्जीज। अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। नटशेल में आपकी एनर्जीज बताऊं तो आप you know एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं, लेकिन उसी से रिलेटेड उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, क्योंकि आप किसी न किसी लेवल पे प्यार से भाग भी रहे हैं और आप बहुत धीरे-धीरे लेकर जाना चाहते हैं, और एंड में आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं कि भाई आपको चाहिए क्या है। एंड यस, अब आपके Partner की एनर्जीज देखें तो आपके Partner के लिए यहाँ पे टॉकिंग फेस का कार्ड है, वो आपसे बात करना चाहते हैं। स्पेशली देखिए आपकी एनर्जीज हमने देखी बड़ी मिक्स सी हैं और आप कुछ चीज़ों को लेकर श्योर नहीं हैं, तो जाहिर सी बात है अगर आप Relationship में हैं तो आपके Partner कंफ्यूज हो सकते हैं और उनको ऐसा लग सकता है कि भाई बात करते हैं ना, क्या आप सोच रहे हो, आखिर आप क्या चाहते हो, क्योंकि अगर आप कंफ्यूज हो तो उसका इम्पैक्ट आपके Partner के ऊपर भी पड़ता है। और यहाँ पे देखिए द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है या तो वो किसी चीज़ को लेकर बहुत फिक्सेटेड हो रहे थे और उनको इस चीज़ का एहसास कहीं अक्टूबर स्टार्टिंग में हो रहा है और उनको लग रहा है कि नहीं भाई इतना फिक्सेटेड, इतना रिजिड होके चीज़ों को नहीं डील करा जा सकता, थोड़ा तो मुझे फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। कुछ के लिए हो सकता है सोसाइटी, रिलीजन, घर के बड़े ये बहुत इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, इसकी वजह से या ये चीज़ें बहुत उनके माइंड में चल रही हैं जिसकी वजह से वो अगेन फिक्सेटेड हो रहे थे या फिर होना चाह रहे थे, मतलब हो रहे थे या फिर हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा ही फिक्सेटेड हो गए हैं, बहुत ही ट्रेडिशनल तरीके से आउटडेटेड थिंकिंग के हिसाब से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए कहीं मिड अक्टूबर के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स एंड पिकी के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं वो एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, किसी चीज़ से भाग रहे हैं और you know कहीं एक अनफेयर एनर्जीज भी या तो वो महसूस कर रहे हैं आपकी तरफ से या फिर उनको इस चीज़ की रियलाइजेशन है कि वो ही कहीं इस Relationship में फेयर नहीं है। तो कहीं एक अनफेयर एनर्जीज, कहीं एक किसी लेवल पे इनजस्टिस रहता हुआ दिख रहा है और कहीं आपके Partner जेमिनीज कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं। अब देखिए हेरोफेंट और पिकी के कार्ड को भी अगर मैं कंबाइन करूं तो मुझे लगता है कि वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं, एडजस्ट नहीं करना चाह रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं, रिजिड हो रहे हैं और एक ज़िद वाली एनर्जीज हैं। बात करना चाह रहे हैं लेकिन at the end of the day अपने ही तरीके से चीज़ों को चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड अक्टूबर के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें उनको बॉदर कर रही थी, उनको परेशान कर रही थी, किसी लेवल पे उनको एंड करके एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज की अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग में कुछ खास आप दोनों के बीच में नहीं होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग होती है तो बहुत स्पेसिफिकली हम नहीं कह सकते। फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहीं विड्रॉ करने की बात करता है या फिर बहुत टाइम से विड्रॉ कर रहे थे तो उन एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालने की बात करता है। अब ये सबके लिए डिफर करेगा। अगर आपका Relationship ऐसा है जिसमें आप लोगों की रोज़ बात होती थी तो हो सकता है कि you know आप लोग उससे थोड़ी कम बातचीत कर रहे हैं, आपकी दो तीन दिन में या चार पाँच दिन में एक बारी बात हो रही है। और अगर आपकी चार पाँच दिन में एक बारी बात होती थी तो हो सकता है हफ्ते दस दिन में आपकी बात हो रही है। और अगर आपकी हफ्ते दस दिन में होती थी तो फिर पंद्रह बीस दिन में, लाइक आप समझ पा रहे हैं ना कि मतलब जितनी बात होती थी उससे कम बात हो रही है, जितने एक्शन इनिशिएटिव्स लेते थे उससे कम एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, कहीं किसी लेवल पे विड्रॉ कर रहे हैं एंड मिड अक्टूबर के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि थोड़ी सी हलचल होगी, लेकिन कंप्लीटली आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं इस Relationship में आते हुए दिख रहे। और अगर मैं आप लोगों के कार्ड्स देखूं तो मुझे दिखता है कि आप दोनों ही अपने अपने लेवल पर कहीं उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। आपके partner literally you know escape कर रहे हैं, कहीं किसी लेवल पे वो भी भाग रहे हैं और आप शायद सरफेस लेवल पे नहीं भाग रहे हैं तो मन ही मन डीपर लेवल के लिए भाग रहे हैं। और कहीं मिड अक्टूबर में आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं और आपके Partner कहीं एस्केप कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं और इसीलिए शायद बहुत up and down, in and out वाली एनर्जीज हैं। ना तो कम्प्लीटली आप दोनों एक साथ हैं और ना ही आप दोनों you know एक दूसरे से अलग हैं। डीपर लेवल के लिए प्लेयर का कार्ड कहता है कि कहीं you know seriously कुछ चीज़ों को नहीं ले रहे हैं। Seriously I know is a negative card, but जैसे होता है ना कि रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं, कुछ जैसे कॉन्क्रीट तरीके से चीज़ों को नहीं कर रहे हैं, बहुत लाइटली, बहुत केयर फ्री तरीके से, बहुत कैजुअल तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चीज़ों को ले रहे हैं। और देखिए इसीलिए यहाँ पे शेडी का कार्ड कहता है कि कुछ क्लैरिटी नहीं है और आपके लिए हमने बहुत क्लियरली देखा कि आप अनसर्टन फील कर रहे हैं, श्योर नहीं है, आपको समझ में नहीं आ रहा आप कि आप क्या करें। और शेडी का कार्ड भी कहीं किसी लेवल पे इसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि चीज़ें क्लियर ही नहीं हैं और ऐसे लगता है कि पता नहीं सामने वाले के मन में क्या है, क्या नहीं है, वो क्या सोच रहे हैं, क्या नहीं सोच रहे हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और आप दोनों ही, आप दोनों में से कोई एक काफ़ी माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े से लॉजिकल भी होते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स पूरे ही अक्टूबर मंथ में इस Relationship में मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं बहुत, जैसे बोलते हैं ना कि लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं और थोड़ा सा हो सकता है इन द प्रोसेस सरकास्टिक हो रहे हैं, टॉन्टिंग वे में बात कर रहे हैं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए अक्टूबर 2024 की लव टैरो रीडिंग। देखिए बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं अक्टूबर मंथ में, बट I am sure आपकी सिचुएशन से आप इस रीडिंग को अगर रिलेट कर पा रहे हैं तो आपको बहुत सारी गाइडेंस मिलेगी। आप उसको लेके कैसे अक्टूबर मंथ में अपने Relationship को बेहतर कर सकते हैं या फिर अपनी पर्सनल लाइफ को लव Relationship से रिलेटेड बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि कितनी बारी Relationship को बेहतर करना हमारे हाथ में नहीं होता है, लेकिन अगर हम अपनी एनर्जीज़ को चेंज कर लेते हैं, अपने अंदर बदलाव लाते हैं, तो उससे हमारा Relationship भी बेहतर हो जाता है। तो कैसे आप खुद को बदल सकते हैं, खुद की एनर्जीज़ में बदलाव ला सकते हैं जिससे कि चीज़ें बेहतर हों, आप बियॉन्ड द पॉइंट परेशान ना हों। और अगर ट्रस्ट मी आपने इस चीज़ पे वर्क कर लिया, आपका Relationship खुद ब खुद अच्छा हो जाएगा। अक्टूबर मंथ आप लोगों के लिए खुद ब खुद अच्छा हो जाएगा। तो अगर आप इस रीडिंग के साथ रेजोनेट कर पाए हैं, ज़रूर नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं।